हेलो फ्रेंड्स, तो ये कहानी है एक रकुन रूफस की, जो अपने विजर्ट फ्रेंड के साथ अर्थ पर आया है, ताकि वो लोग अपनी मैजिकल दुनिया को बचा सके, लेकिन जहां उनका सामना अपनी ही दुनिया की एक शेतान विच्ट से होता है, तो मूवी की शुरू एक पुराने मैंशन से शुरू होती है, जहां हम एक जादू कर एबेट और उसके दोस रूफस को देखते हैं, ऐसा लगता है, जैसे वो किसी से बच कर भाग रहे हैं, और तब लिलित नाम की एक विच्ट महां आती है, जो एबेट की एक स्पेल बुक के पीछे है, इस एकल डोर से वहां से भागने की सोचता है, लिलित उसे रोकने की कोशिश करती है, और इसी चकर में एबेट का मैजिकल एम्यूलेट वहीं गिर जाता है, लेकिन गायब होने से पहले वो लिलित के मैजिक को पाइंड कर देता है, लिलित को इस बात से बहुत गुस्सा आता ह लेकिन तब ही किसी के आने की आवाज सुनकर उसे भागना पड़ता है, और यहीं रूफस उस मैजिकल एम्यूलेट को उठा लेता है, आगे का सीन दो सल बात का है, जांप स्कोर्ट नाम के लड़के को उस मैंशन में आते वे देखते हैं, पता चलता है कि यह असल में उसक और बुक को ढून रही है, और नॉर्मेन और एडगर उसी के हायर कियोए चोर है, स्कोर्ट और एमिली को भी ये लोग थोड़े अजीब लगते हैं, और वो समझ जाते हैं कि हमें इनके मूँ नहीं लगना चाहिए, यहीं रूफस भी छुपकर उन सबको नोटिस कर रहा है और ऐसा लगता है, जैसे वो इन बच्चों से कुछ बात करना चाहता है, उस रात सोते वें उने कुछ आवाजे सुनाई देती हैं, और वो देखते हैं कि लिलित और वो नोकर इतनी रात को भी जाग रहे हैं, लिलित कहती है कि हम तो यहां कुछ बुक्स पढ़ने आये थे और उने बातों में उलजा कर वहाँ से वापस भेज देती है, स्कोट और एमिली को उन पर शक होने लगता है, और तब ही वहाँ एक ऐसा तरवाजा कुलता है, जो काफी टाइम से बंद पड़ा हुआ था, अंदर आने पर उनका सामने रूफस से होता है, और वो एक एलिन क के एक इंटेलिजन्ट जीव हूँ, और स्कोट और उसकी फैमिली के बारे में सब जानता हूँ, स्कोट को अभी भी कुछ समझ नहीं आता, और रूफस उसे बताता है, कि ये सब मुझे तुम्हारे दादा जीने बताया था, उन्होंने कहा था, कि तुम भी उनके जैसे बह और एक दिन यहां मेरी मदद करने जरूर आओगे, और तब से मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ, स्कोट पूछता है, कि आकिर मैं तुम्हारी मदद कैसे कर सकता हूँ, और तब रूफस उसे बताता है, कि मैं अपने दोस एबिट के साथ एक दूसरी डैमेंशन से आय और रूफस बताता है, कि वो तो फिलहाल मुझसे कहीं पिछड़ गया है, जिसका कारण है लिलित नाम की वो शेतान विच, एमिली कहती है, कि मुझे तो उस पर पहले से ही शक था, लेकिन रूफस बताता है, कि उससे डरने के कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि एबिट ने उ के वर्ड्स को नहीं पढ़ सकता, यहीं नौर मैन और एडगर भी एक होल से ये सब देख लेते हैं, और एडगर तुरंत ये बाद लिलित को बताने जाता है, इधर एमिली के समझाने पर स्कोट भी उसकी मदद करने को तयार हो जाता है, और वो देखते हैं कि एमिलेट पर एक दम खाली है, और लिलित उने किसी भी कीमत पर उन बच्चों को पकड़ने को कहती है, इधर वो तीनों आगे बढ़ते हो एक रिवर के पास आते हैं, और वहां अचानक एक मगरमच रूफस को निकल जाता है, स्कोट और एमिली बहुत डर जाते हैं, और तब ही कहीं से एवेट वहां आकर उस मगरमच को बगा देता है, और रूफस सही सलामत बाहर आ जाता है, रूफस एवेट से इनका इंट्रोडक्शन कराता है, लेकिन वो देखते हैं कि जंगल में रहने से एवेट की याताश कमजोर हो गई है, और वो अपने जाज़तर स्पैल्स भी जिससे वो अपने दुनिया को फिर से ठीक कर सकते हैं, और उसे बनाने के लिए जो एलिमेंट्स चाहिए, वही सब लेने वो अर्थ पर आये थे, रूफस उसे बुक की लोकेशन पूछता है, और एवेट बताता है कि वो इस वक सिटी की नेशनल लाइबरेरी में है, फिर स जल्दी से लाइबरेरी के अंदर चले जाते हैं, वहाँ वो उस मैचिकल बुक को ढूँडने लगते हैं, लेकिन तब ही वहाँ सिक्योर्टी आ जाती है, और उनसे बचने के लिए वो एक टेबल पर बैठ जाते हैं, तब ही एवेट के नजर उस बुक पर पड़ती है, जो उनके ठीक सामने एक बोक्स में रखी हुई है लेकिन सिक्योर्टी के होते वे वो वहां तक नहीं पहुंच सकते तब एमिली सिक्योर्टी का ध्यान बढ़काने जाती है और पीछे से एबिट और स्कोर्ट उस बुक को चुरा लेते हैं इससे वहां एक अलाम बजने लगता है लेकिन वो लोग किसी तरह बजते वे वापस मैंशन में आ जाते हैं स्कोर्ट को लगता है कि आप शायद वो मैजिकल डस्ट बना सकते है लेकिन एबिट बताता है कि ये बुक तो बस एक शुरुआत थी और अभी तो हमें कुछ एलिमेंट्स कठा करने होंगे एमिली उससे उन एलिमेंट्स के बारे में पूछती है और एबिट बताता है कि हमें टोटल चार एलिमेंट्स चाहिए पहला है डाइनसौर की हड़ी दूसरे एक हजास साल कुराने वोली पेड का टुकडा तीसरे एक वोलकैनों से निकला हुआ पत्थर और आकरी है रूफस के बलड की कुछ बूदे फिर वो दर्वासे के थुरूप पहले एलिमेंट्स के बाद जाने लगते है लेकिन अचानक लीलित वहां आकर एबिट को पकड़ लेती है और इस छीना चप्टी में स्पेल बुक का आदा हिस्सा उसके पास आ जाता है वो नोर्मेन और एटकर से उनका वहीं इंतिजार करने को बोलती है और खुद अपनी मैजिकल पावर्स को रिवाइब करने चली जाती है इधर एबिट और बाग की लोग एक डिजर्ट में आते हैं और वो उन्हें बताता है कि चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि हीलिंग स्पेल अभी भी उसी के पास है फिर वो डाइनसोर की बोन्स को समन करता है लेकिन गलस स्पेल होने की वज़ा से वहाँ एक जीता जागता कंकाला जाता है और वो सब उससे बचकर भागने लगते हैं रूफस उसे रोपने की कोशिश करता है लेकिन वो डाइनो से निगल कर अपने पेट मे ले जाता है एबेट बच्चों को वापस रूम में भेज देता है लेकिन नॉर्मन और एडगर वहाँ उन्हें पकड़ लेते हैं एबेट अपने अधूरे मैजिक से किसी तरह रूफस को अजाद करा लेता है और वो उसकी हटी लेकर वापस रूम में आ जाते हैं लेकिन देखते हैं कि स्कोट और एमिली में से वहाँ कोई नहीं है उधर नॉर्मन और एडगर बच्चों को टोर्चर कर रहे हैं ताकि उनसे उस बुक के बारे में जान सके और तब ही एबेट और रूफस वहाँ आकर उन्हें बचा लेते हैं यहाँ एबेट उन्हें बताता है कि हमारा अगला एलिमेंट एक मैजिकल फोरेस्ट में है और वहाँ हमें एक पार्क के रास्ते जाना होगा यहीं लिलित भुक की मदद से एक पोशन तियार करती है जिसे पीते ही उसका मैजिक वापस हा जाता है और वो एबेट को रोकने के लिए निकल पड़ती है एबेट भी पार्क में उस सीक्रेट एंटरेस्ट को खोलता है और वहाँ से वो लोग उस मैजिकल फोरेस्ट में आ जाते हैं जहाँ एबेट उन्हें बताता है कि हमारी दुनिया भी आर्थ के जैसी ही थी लेकिन फिर हमने उसे इगनोर करना शुरू कर दिया और इससे वो बरबादी के गदार पर आ गई वो उने इस तरह की गलती से बचने को कहता है और फिर जल्दी ही वो उस पेड तक पहुँच जाते है रूफस उपर उसके टुकड़े को तोड़ने जाता है लेकिन तब ही एक बड़ा सा आउल उसे पकड़ लेता है और एमिली एबिट से उसकी मदद करने को कहती है बड़ी मुश्किलों से वो एक स्पेल याद करता है लेकिन वो देखते हैं कि आउलने उपर से ही रूफस को नीचे गिरा दिया है यहां से निकल कर वो वापस मेंशन में आते हैं लेकिन पता चलता है कि लिलित वहां उनका वेट कर रही है वो दोनों एक दूसरे पर अपनी ताकत आजमाने लगते हैं लेकिन आखिर में जीत एबिट की ही होती है और वो उनसे बचते वे अपने तीसरे ऐलिमेंट के पास आ जाते हैं ये असल में वर्ल्ड के एंड पर बना एक वोलकैनो है जहां से उन्हें वो स्टोन हासिल करना है इदर नॉर्मेन और एडगर लिलित का साथ चोड़ने को कहते हैं जिससे नाराज होकर वो उन्हें माउज में बदल देती है और कुद एबिट के पीछे उस वलकैनों के ओर चली जाती है एबिट और उसके दोस्तों को भी एक स्टोन मिल जाता है लेकिन इससे पहले कि वो वहाँ से वापस निकल पाएं उन्हें रोकने लिलित वहाँ आ जाती है और एबिट के एमुलेट को उससे छीन लेती है फिर वो उसे बुक का वो आदा हिस्सा देने को कहती है लेकिन एबिट ऐसा करने से मना कर देता है और वो लोग उससे लड़ने का फैसला करते है एबिट एक के करके उस पर कई अटैक करता है लेकिन लिलित की पावर पहले से बहुत बढ़ चुकी थी और उस पर इनका कोई असर नहीं होता फिर लिलित बुक में से एक स्पेल को पढ़ने लगती है और वो देखते हैं कि वुलकैनों से एक खतरनाक ड्रैगन निकल रहा है रूफस उसे भी कोई स्पेल यूज़ करने को कहता है लेकिन रैबिट बताता है कि मेरे पास इसे रोपने का कोई तरीका नहीं है इधर लिलिट रैगन से उन पर आग छोड़ने को कहती है और रैबिट उने बचाने के लिए अपने स्पेल का यूज करता है लेकिन इसके साथ ही उसका शरीर भी कमजोर पढ़ने लगता है रूफस और वो बच्चे भी साइड में जाकर छूप जाते हैं और देखते हैं कि लिलिट के हाथ बुक का वो दूसरा हिस्सा भी लग गया है जिसे जोड कर उसने पूरी बुक बना ली है वो उस बुक और एमुलेट को पाकर बहुत खुश होती है लेकिन तब ही एबेट अपनी पावर से उस एमुलेट को दूर उचाल देता है और कहता है कि अब हम में से कोई वापस नहीं जा सकता उधर रूफस ही मत करके उस ड्रैगन से लडने जाता है लेकिन देखता है कि उसका चाको ड्रैगन का कुछ नहीं भिगार पाता और ड्रैगन उसे उचाल कर नीचे पटक देता है यहां उसे वो एमुलेट नजर आता है और ड्रैगन से बचते हुए वो वापस उपर चड़ने लगता है फिर वो एमुलेट की मदद से उस मैजिकल डोर को खोलता है और स्कोट और एमिली वापस मैंशन में चले जाते है लिलित भी बूप को और एमुलेट के साथ वापस चली जाती है और थोड़ी ही देर में हम एमिलेट को जाकते हुए देखते हैं जिसकी सारी मैमरीज अब वापस आ चुकी है तब ही वो उस ड्रैगन को फिर से अपनी और आते वे देखते हैं और इस बार एमिलेट उसका जम कर मकाबला करता है इस तरह फाइनली वो ड्रैगन मारा जाता है और एबिट और रूफस भी वापस मैंशिन के और निकल जाते हैं इधर स्कोट और एमिली लिरिट से वो बुक और एमिलेट छीन लेते हैं और गुसे में वो उन पर अपने स्पेल का यूज करती है तब ही हम देखते हैं कि रूफस ने बीच में आकर उन्हें बचा लिया है लेकिन वो खुद इस वार को नहीं जेल पाता और वहीं दम तोड़ देता है एबिट भी जल्दी ही वहाँ पहुंचाता है और एमिली से उस एमुलेट को लेकर लिरित को हमेशा के लिए एक अंजान जगा पर बेज देता है स्कोट और एमिली को रूफस के जाने का बहुत दुख होता है और तब एबिट उने बताता है कि हम मैचिक डस से इसे ठीक कर सकते हैं फिर वो उन सारे एलिमेंट्स को इकठा करता है और रूफस का बलड उसमें मिलाते ही मैचिक डस बन कर तयार हो जाती है रूफस भी जल्द ही ठीक हो जाता है और वो रैबिट उन बच्चों का शुक्रियादा करते हैं और कहते हैं कि तुम्हारे बीना हम ये सब कभी नहीं कर पाते फिर वो मैचिकल डोर से अपनी दुन्या में वापस चले जाते हैं और स्कोट और एमिली ये सब बाते अपनी क्रैंड मदर से शियर करते हैं तब ही वो देखते हैं कि रूफस एक बार फिर उन से मिलने आया है जो उन्हें बताता है कि हमें तुम्हारी मदद की फिर से जरूरत है पीटर और सारा को भी ये स्टोरी बहुत पसंदाती है और उस पर दादा जी उन्हें बताते हैं कि अभी तो स्टोरी का सेकंड पार्ट भी बाकी है और इसी के साथ हमारी ये मुवी खत्म हो जाती है